नमस्कार दोस्तों कानून का दरवजा चैनल में आप सभी का स्वागत हैं आज के इस एपिशोड में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ कि आपके कोई फरीक जॉइंट पॉपर्टी में से यदे जमीन बेच रहा है उसे आप रोकना चाहते हैं वो नहीं मानता है तो वो जॉइंट पॉपर्टी से बिना बड़वारा किये जो जमीन को बेच रहा है तो उसे कानूनी रूपशे किस प्रकार रोका जाए इस बात की मैं आपको जनकारी दे रहा हूँ जी यहां दोस्तों समाज में ऐसी बहुत सी घटनाएं हो रही है इस तरह के धेश सारे मुकदमे न्याले में आ रहे हैं कि समाज के दमंग बेकते अपने कमजोर फरी को जमीन माट कर नहीं दे रहे हैं और घर के गरजन जिनके नाम से जमीन है उनको उल्टा सीधा पढ़ा कर उन्हें मेल में लाकर उस जमीन को बिक्री कर देते हैं और उसी पैसे से दूसरी जगह जमिन खरीद लेते हैं या तो स्वेंग के नाम से या अपनी पतनी के नाम से या अपने बच्चे के नाम से जमिन खरीद लेते हैं और वह जमिन बिक्री हो जाती है यदि आप उसे रोकना चाहते हैं रोकने के लिए आप गाउंगर में पंचा ताकि आगे गाउं के मुख्या सरपंच भी उनके मेल में आ जाते हैं उनका ही गुनगान करते हैं यदि आप उनके एगेंस्ट में थाना जाते हैं तो वह पुलिस को भी मिला लेता है पैशा के बल पर और कमजोर ब्यक्ति की आवाज को दाब दिया जाता है और कभी कभी तो ऐसी भी गटना होती है कि दमंग बैकती यदि उनकी मां के नाम से जमिन है या पिता के नाम से जमिन है तुने बहला फुश्चला कर उल्टा शिधा पढ़ा कर वो अपने नाम से उस जमिन को लिखवाने के लिए वो उन्हें जिनके नाम से जमिन है उनको रिष्ट्री कारिया ले आते हैं और पिरिद बैक्ति उसका पीछा करते हुए रिष्ट्री कारिया ले आते हैं वहां रिष्टार को आवे दिन देते हैं जमिन रिष्ट्री रोकने के लिए फिर भी जो हुआ रिष्ट्री नहीं रुकता है और रिष्टार भी उस जमिन का रिष्ट्री उनके नाम से कर देता है और पिडित बेक्ति के पास रोने चिलाने के हिलावे कोई सेश उपाई नहीं रह जाता है तो दोस्तों यदे आप सब में से किसी के साथ इस तरह की घटना होती है तो आप सरपर्थम नियाले आकर पार्टिसन सूट का मुकदमा फाइल करते हैं और उस पार्टिसन सूट का जो मुकदमा आप फाइल करेंगे उसका सर्टिफाइट कोपी आप उठा ले और उस सर्टिफाइट कोपी उठाने के बाद यदि आपके पास समय बचता है अभी जमीन रिश्ट्री होने में कुछ दिन सेश रह गया है तो आप उसी केश पर जो आपने बढ़वारा के लिए किया है उसी बढ़वारा सूट केश पर नियाले में इंजक्शन का पिटिशन दे रहे हैं और विक्री पर रुक लगाने के लिए और यदि आप उस पर आवेदन देते हैं इंजक्शन सूट का इंजक्शन का तो नियाले उस जमीन को विक्री करने पर रुक लगा सकता है और होश्यार बेक्ति जो हैं आपके परतिद्वन्दी वह ऐसा करते हैं कि आपके द्वारा मुकद्मा करने के बावजूद उस मुकद्मा में जल्दी हाजिर ही नहीं होते हैं जो आप उस पर इंजक्शन लगा कर रोक लगवाएंगे तो इसके लिए सिधा उपाय ह कि आप सेटिफाय कोपी उठा लें और याद रखें कि जीले का जो कलक्टर होता है वह कलक्टर के साथ साथ जीला रेश्टार भी होता है तो इसके लिए आपको एक अच्छा सा वकिल रख लें और वह कोपी मुकदमा का कि शाथ ही कलप्तर शाहब को जमिन की विक्री रोकने के लिए रैस्ची रोकने के लिए आवेदन देंगे और उस आवेदन के साथ वह केश का जो कोपी है आपका बढ़वारा सूट का सट्रिफाय कोपी वह भी लगा करके दें और इस तरह का आवेदन जब अपने अधिवक्ता के माध्यम से कलक्टर के पास देंगे अपनी बात को रखेंगे तो कलक्टर सहाब उस पर आदेश कर देंगे कलक्टर के आदेश से आपका रखेंटरी तुरत रुख जाएगा इसमें कोई संदेज नहीं है यहीं एक मात रुपा है यदि आप इस समय कागजात के बगएर रेष्ट्री रोकना चाहेंगे आप रेष्टार को आवेदन देंगे रेष्ट्री रोकने के लिए कहेंगे तो वह आपकी बात को इंकार कर जाएगा और रेष्ट्री हो जाएगा आपकी बात को नहीं मानेगा इसका एक मात रुपाय है कि जो मुकदमा आ आफलगतर को आवब दन दें और कर दार के अवेदन पर आदिश करवा कर करें पुने एक लंगतर को अवेदन दें और साथिं जो अपने कग्टर शहाब का अदेश है वह और और न्याले की जो कोपी है कैस्की वह लगा करके दें तो उस र repet रुख लग जाएगा तो दोस्तों इस तरह आप अपने स्वार्थी फरेग स्वार्थी भाई चालाग ब्यक्ति के जमिन विक्री करने पर कामनी तरीके से आप उस पर रूख लगा सकते हैं और इसमें आपको शफलता अवश्य मिलेगी यही एक मात रुपा है तो दोस्तों आज के इस वीडियो का इंतिजार करें और यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सस्क्राइब हवस कर लें बेल आइकन को प्रेश करें शादि यदि आपको ये वीडियो पशंद आती है तो इसे लाइक हवस करें और फिर मैं आप से आगे कहना होती है तो आप हमारी कमेंड बॉक्स पर मैसेज भेज़ें या हमारा नम्मर प्राप्त करके आप हमारे मुवाइल पर सीधा हमसे शंपर्क कर सकते हैं इसके लिए शंधिया पांच बजे से रात्री नो बजे तक आप हमसे शंपर्क करके अपनी समस्या को सुल जा सकते हैं धन्यवाद